Kolkata में महिला आयोग का घेराव BJP कर रही है और आज BJP की महिला विंग ट्रेनी डॉक्टर के रेप और हत्या को लेकर घेराव करेगी। ये बवाल लगातार जारी है। BJP का एक सप्ताह तक Kolkata के एस्प्लेनेड में धरना जारी है और 2 सितंबर को BJP जिला मजिस्ट्रेट के दफ्तर का घेराव करेगी। 4 सितंबर को ब्लॉक दफ्तरों पर धरना देगी BJP. 6 सितंबर को बंगाल के हर मंडल में प्रदर्शन भारतीय जनता पार्टी करेगी। Kolkata के RG Kar medical college hospital के ट्रेनी डॉक्टर से रेप और हत्या मामले का बंगाल में बवाल इसको लेकर जारी है। 29 अगस्त से एक सप्ताह तक Kolkata के एस्प्लेनेड में BJP का धरना जारी है। साथ ही 30 अगस्त को यानी आज BJP की महिला विंग महिला आयोग का घेराव करेगी और 2 सितंबर को जिला मजिस्ट्रेट दफ्तरों का घेराव करेगी। पार्टी 4 सितंबर को ब्लॉक दफ्तर पर धरना देगी और 6 सितंबर को बंगाल के हर मंडल में प्रदर्शन किया जाएगा। इसके अलावा BJP Kolkata में 3 प्रदर्शन करने की भी तैयारी कर रही है। पहला प्रदर्शन कालीघाट में ममता बनर्जी के आवास पर होगा, दूसरा प्रदर्शन राज्य सचिवालय नबन्ना पर, जबकि तीसरा प्रदर्शन Kolkata Police हेडक्वार्टर पर होगा। हमारे संवाददाता देवनाथ इस वक्त हमारे साथ जुड़े हुए हैं, Kolkata से हमारे साथ लगातार अपडेट वहां से दे रहे हैं। देवनाथ, जरा बताइए, अब बंगाल में रेप मर्डर मामले को लेकर ये विरोध प्रदर्शन शुरू हुआ, न्याय की मांग शुरू हुई, जांच के बाद आरोपी को दोषी बन, अ, करार देकर उसे सजा दिलाने की मांग होते होते अब प्रोटेस्ट पॉलिटिक्स शुरू हो गई है। पार्टियां अब एक दूसरे पर आरोप प्रत्यारोप लगाने में जुटी हुई हैं।
देखिए आनंद, राजनीति अपनी जगह है और राजनीति की अपनी मजबूरियां हैं, लेकिन उस बाप ने जिसने अपनी बेटी खो दी, उसके दर्द, उसके आंसू बहुत कुछ बयां करते हैं। मैं आनंद अपने दर्शकों को दिखाऊंगा कि ये जो गली है ना, ये बेहद खामोश गली है और मैं ये बताता हूं कि यहाँ पर अगर माता-पिता की बात सुने, यहाँ पर अगर उनके आंसू देखें तो साफ जाहिर होता है कि जिंदगी की जंग जो बेटी हार गई, उसके माता-पिता जिंदा होते हुए भी किस कदर परेशान हैं, किस कदर उनके आंसू लगातार गिर रहे हैं। जाहिर सी बात है कि राजनीति सड़कों पर है, लेकिन इस घर में सन्नाटा है और खामोशी है, दर्द है, बेबसी है। अभी हमने बात की है, Bharat Express ने एक्सक्लूसिव बातचीत की जिसमें वो बता रहे हैं कि जो लोग धरना कर रहे हैं, जो लोग प्रदर्शन कर रहे हैं, वो अपनी जगह हैं, लेकिन हमें तो इंसाफ चाहिए, हर हाल में चाहिए। और CBI अभी कल भी आई थी पूछताछ करके, तमाम सारे लोगों से पूछताछ कर रही है और अपडेट भी ले रही है, जानकारी जुटा रही है। उनको देश की सबसे बड़ी एजेंसी पर भरोसा है और यही वजह है कि परिवार को लगता है कि अब वो समय आ गया है जब बेटी को इंसाफ मिलेगा। लेकिन इंसाफ की लड़ाई जो आप बार बार कह रहे हैं राजनीतिक धड़े में बढ़ती जा रही है, उसके पीछे का सच ये भी है कि राजनीति में जमीन खिसकती है तो बहुत कुछ बदलने लगता है। ये, ये, ये इसलिए भी मैं कह रहा हूं आपको कि BJP अलग धरना प्रदर्शन कर रही है, टीएमसी को लगता है कि अब उनकी राजनीति पर्दे के पीछे की रह नहीं गई है, अब जो है उनको परेशानी बढ़ गई है, क्योंकि जो Kolkata का आम आदमी है, जो Kolkata का यूथ है, जो Kolkata का जो विरोध प्रदर्शन कर रहा है, उसकी डिमांड सिर्फ यही है, उसकी मांग है कि हर हाल में इंसाफ मिलना जरूरी है और उसी लिए वो सड़कों पर। और ये भी मैं आपको बताऊं कि अभी अभी जब हम ये बात कर रहे हैं तब तमाम जगहों पर धरना प्रदर्शन हो रहे हैं और BJP तो लगातार सात दिनों तक कर रही है, लेकिन टीएमसी इसलिए कर रही है क्योंकि उसको लगता है कि पहली बार वो उस उस मुद्दे में फंस गई है जिस मुद्दे ने ममता को बड़ा नेता बनाया, ममता को बड़ा नेता बनाया। तो जाहिर सी बात है कि इन सवालों के आलोक में जब आप पूछते हैं कि धरना पॉलिटिक्स शुरू हो गई है, तो मेरा यह भी कहना है कि पॉलिटिकल पार्टियों की जिम्मेदारी है कि इस, इस मुद्दे को उठाएं, न्याय की गुहार लगाएं, और अगर वो कर रहे हैं तो इसमें गलत क्या है? सरकार को समझना पड़ेगा, सरकार को तय करना पड़ेगा। विरोध को सिर्फ इस आधार पर खारिज नहीं किया जा सकता कि वो कोई पॉलिटिकल पार्टी कर रही है। क्या पॉलिटिकल पार्टियों को धरना की अनुमति नहीं है? क्या पॉलिटिकल पार्टियां धरना नहीं कर सकती, प्रदर्शन नहीं कर सकती?
नहीं, मेरा सवाल इसलिए है कि सत्ताधारी दल, मेरा सवाल सत्ताधारी दल से जिसकी जिम्मेदारी है इस तरह की घटना ना हो और अगर होती है तो उस घटना पर न्याय दिलाई जाए, वो सड़क पर उतरकर धरना प्रदर्शन में जुट गई है।
बाकायदे हमारे संविधान में इसका
जांच पर क्या उसको भरोसा नहीं है? क्या हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट पर भरोसा नहीं है? मुख्यमंत्री के पास स्वास्थ्य मंत्रालय है, मुख्यमंत्री के पास गृह मंत्रालय है और मुख्यमंत्री कह रही हैं कि अगर Kolkata जलेगा तो देश के दूसरे राज्यों को भी जलाएंगे, वो भी जलेगा। इस तरह के बयान जब आ रहे हैं तो जाहिर सी बात है कि चिंता होनी जरूरी है कि क्या जो न्याय की मांग हो रही है वो दब तो नहीं जा रहा है।
देखिए, जरा समझिए इस पूरे परिदृश्य को। संजय रॉय, संजय राय जो मोटरसाइकिल चलाता है, जो बाइक चलाता है, वो किसके नाम से रजिस्टर्ड है, ये भी सवाल बहुत महत्वपूर्ण है। इसके बाद क्राइम सीन को जिस तरीके से भीड़ घेर लेती है, वहां पर तमाम ऐसे लोग खड़े हो जाते हैं। कैसे पूरे कैंपस को, पूरे उस क्राइम सीन को घेरा नहीं गया? ये सारे सवाल परिवार उठा रहा है और और तमाम पॉलिटिकल पार्टियां भी उठा रही हैं। लेकिन जब दे इस पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री ये कहती हैं कि अगर धरने को इस तरह से विरोध प्रदर्शन होगा तो कई राज्य जलेंगे, जाहिर सी बात है कि वो उस तपिश को महसूस कर रही हैं, उस विरोध प्रदर्शन को भी महसूस कर रही हैं जो Kolkata में हो रहा है, क्योंकि ममता बनर्जी एक मझी हुई राजनेता हैं, उनका कद बहुत बड़ा है और वो हमेशा इस तरीके के, वो खुद खुद इसी तरीके के विरोध प्रदर्शन के बाद बड़ी नेता बनी थी।
ठीक है,
जाहिर सी बात है कि जब अब वो इसी जाल में फंस रही हैं, तब भारतीय जनता पार्टी का भी रणनीति है, वो भी चाहती है कि इस बार ममता बनर्जी को हर हाल में घेरा जाए और पॉलिटिकल पार्टी का ये अधिकार है कि वो न्याय के लिए।
ठीक है, आपके पास लौटते हैं देवनाथ। Kolkata रेप मर्डर मामले की हम बात कर रहे हैं। Kolkata से देवनाथ हमारे संवाददाता वहां के बारे में बता रहे हैं, वहां की हलचल को बता रहे हैं। और सुचंद्रिमा भी हमारे साथ, हमारे सहयोगी इस वक्त जुड़ी हुई है न्यूज रूम से। देवनाथ Kolkata से हमारे साथ जुड़े हुए हैं। सुचंद्रिमा का रुख करते हैं। अब जांच हो रही है, जांच में क्या अपडेट इस वक्त आपके पास है, आपके सूत्रों के जरिए क्या जानकारी मिल रही है? और दूसरी तरफ आज BJP की महिला विंग का प्रोटेस्ट है और टीएमसी के स्टूडेंट विंग का प्रोटेस्ट है।
जी बिल्कुल, देखिए इस घटना को सामने आए हुए काफ़ी दिन हो गए, तीन हफ्ते से भी ज़्यादा, और अभी तक जो अपडेट आ चुकी थी CBI की तरफ से बस वहीं पे फुल स्टॉप लग गया है, क्योंकि CBI इसके बाद क्या काम कर रही है, क्या अपडेट है, क्या एक्शन है, दूसरी गिरफ्तारी, तीसरी गिरफ्तारी जो पहले से बोली जा रही थी कि इस घटना में संजय रॉय सिर्फ नहीं उनके साथ और भी अपराध अपराधी शामिल हो चुके हैं, तो इस बात का प्रूफ क्या है? CBI के हाथ पे ऐसी कौन सी चीज़ है जिसके खिलाफ वो एक्शन ले पाए? तो इस वक्त तृणमूल कांग्रेस की तरफ से पिछले युवा तृणमूल प्रतिष्ठा दिवस पे जो अभिषेक बनर्जी द्वारा उठाया गया सवाल था कि CBI भी क्या कर रही है, अब ये एक पॉइंट मिल गया है तृणमूल कांग्रेस के उन हर एक कार्यकर्ताओं को जो BJP द्वारा इस पूरे घटना में बहुत ज़्यादा प्रेशर में थी कि क्या बोले, क्या पार्टी एक्शन क्या होगी। तो ये एक पॉइंट आ गया है कि Kolkata Police के खिलाफ जैसे ही आवाज़ उठाना शुरू हुआ था शुरू के दिनों में, उसके बाद CBI ने केस ले ली। CBI ने इतने दिनों में क्या अपडेट दिखाई है? हालांकि हमारे विशेष सूत्रों से जो खबर मिली है, CBI बहुत नज़दीक है इस केस के आ, अंत की तरफ, क्योंकि बहुत सारे ऐसे प्रेशर में आ, जो केंद्रीय संस्था है काम करती हुई आई है पिछले कई समय पे भी, पर ये जो केस है मीडिया प्रेशर है, वहाँ के नागरिक जो है रास्ते पे उतर चुके हैं कई बार, अभी भी प्रदर्शन जारी है नागरिक समाज की तरफ से, छात्र समाज की तरफ से, बहुत सारा प्रेशर उनके तरफ भी है कि सच ऐसे बाहर आए जो कि घटना के दिन जो लापरवाही Kolkata Police की तरफ से हुई है, वैसी कोई लापरवाही CBI की तरफ से ना हो, इसलिए बहुत, बहुत ही सुलझे हुए तरीके से वो आगे बढ़ रहे हैं, ऐसा उनके काम को देख के, गतिविधियों को देख के माना जा सकता है।
हम्म
पर ये बात आनंद जी मैं कहना चाहती हूँ, जैसे इस घटना के शुरू से मैं देखती हुई आई हूँ, Kolkata में भी मैं गई थी, एक जो चीज़ यहाँ पे बहुत स्पष्ट तरीके से सामने आ रही है, राजनीतिक कार्यकर्ताओं के बीच में जो ये फैलाया गया है कि ये घटना एक राजनीतिक स्तर से अब किस मोड़ पे जा सकता है।
हम्म हम्म हम्म
बहुत सारे ऐसे आवाज उठ रहे हैं कि ममता बनर्जी इस्तीफा दे दे तो नेक्स्ट क्या, BJP अगर चाहती है कि इस घटना का अंजाम ऐसे आए कि ममता बनर्जी इस्तीफा दे दे, तृणमूल सरकार गिर जाए, तो उसके बाद बंगाल में 356 अगर राष्ट्रपति शासन जारी हो जाए तो BJP उससे एक राजनीतिक फायदा उठाने के कोशिश कर सकती है, क्योंकि 2026 में वहां पे विधानसभा का चुनाव भी आ रहा है।
जी जी।
तो विधानसभा चुनाव से पहले BJP के पास एक राजनीतिक मुद्दा हो सकता है ये घटना के राज्य के सुरक्षा व्यवस्था को लेके।
हम्म हम्म हम्म
हालांकि ये जो घटना है उसे जस्टिफाई कोई भी नहीं कर रहा है, तृणमूल कांग्रेस की तरफ से भी उसे जस्टिफाई नहीं किया गया है।
हम्म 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 हम्म
बार बार ये बोला जा रहा है कि जो एक्चुअल उस दिन हुआ था 9 अगस्त को जो हुआ था, उस घटना को छोड़ के अभी पूरे राज्यों में, पूरे जगहों पे ऐसी छवि फैलाई जा रही है कि ये सिर्फ एक राजनीतिक मुद्दा हो गया है दोनों पार्टियों के बीच में।
जी जी हम्म ठीक। हम्म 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 बहुत शुक्रिया देवनाथ हमारे साथ जुड़ने के लिए, चंद्रिमा आपका भी शुक्रिया।